डेटा ही नया ओयल है, मतलब आने वाले समय में लोग तेल से अधिक महत्व डेटा को देने वाले हैं, और अभी से ही इसकी शुरुआत भी हो चुकी हैं, तो इतना सारा डेटा जो हम लोग कंज्यूम कर रहे हैं, वह स्टोर और प्रोसेस कहां होता है? जी हां, आपने सही पह मिड केप स्टॉक्स के बारे में, देखिए, यहां जो भी स्टॉक्स बताए जाएंगे, वह केवल आपकी जानकारी के उद्देश से ही बताए जाएंगे, और इन में से कौन सा बढ़िया है, या किसमें इन्वेस्ट करना है, उसके लिए आप अपना रिसर्च अवश्य कर जो 2022 में थी महज 800 मेगावाट, तो आप समझ ही सकते हैं कि इस फ्यूटरिस्टिक सेक्टर में कितना इन्वेस्टमेंट आ रहा है और आने वाला है, और ये कितना तेजी से क्रो होने वाला है, अब इन स्टॉक्स के बारे में जानने से पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि ये देटा सेंटर्स अखिर होते क्या हैं, देखे देटा सेंटर को आप लोग डिजिटल वर्ल्ड का धड़कता हुआ दिल समझ सकते हैं, जिसके पास में बहुत ही एडवांस कम्प्यूटिंग सिस्टम्स, सर्वर्स, स्टोरेज उनिट्स और नेट्वर्किंग सिस्टम्स होत तब ये सारा डेटा सेंटर के थ्रू ही जाता है, तो आप समझ गया होंगे कि ये सेंटर कितना फ्यूचरिस्टिक है और एक प्रकार से डिजिटल एको सिस्टम का हुर्दय है, तो आपको इस फ्यूचरिस्टिक सेंटर को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, अग उससे जुड़े इंफ्रस्ट्रक्चर, सुपरकम्प्यूटिंग, AI और सॉफ्टेर सिस्टम के एक शेतर में काम करता है, अगर आपको याद हो, तब इसका IPO अभी जुलाई 2023 में ही आया था, और वह अभी IPO प्राइस से डाउन ही चल रहा है, कंपनी के बेसिक फैनेशल की ब मतलब इसमें आगे काफी growth potential लगती है, इसका PE अधिक है, मतलब बाजार ने इसको अधिक valuation दे रखी है, पर अगर इसके आने वाले results बढ़िया आते हैं, तब इसका PE अपने आप ही adjust हो जाएगा, कंपनी का ROCE यानि return on capital employed और ROE यानि return on equity काफी बढ़िया है, और इसकी promoter holdings भी शांदार है, जो की है 75%, debt to equity बताता है, कि इनके करजे भी कम है, और इसकी profit growth तो बहुत ही शांदार है, कुल मुला करके net web technologies एक नई company है, और इसमें invest करने से पहले आने वाले quarter 2 के results पर ध्यान देना पड़ेगा, अब आई ये बात करते हैं, अगले data center stock की, जो है rail tell, जी ह और ये मुक्यते सरकारी और PSU कमपनियों के projects लेती है, ये भी एक small cap company ही है, जिसका market cap है 7,289 करोड का, और इसका current market price है 277 रूपए, अगर 52 weeks के high low की बात करें, तब पिछले एक साल में इसने पैसे को लगभग तिगुना किया है, इस company का dividend yield भी ठीक ठाक है, करीब 1% का, rail tell क ROCE, ROE, promoter holding बढ़िया है, और इस पर करजान ना के बराबर है, इस company को भी बाजार में list हुए अधिक समय नहीं हुआ है, पर इसकी profit growth अभी negative में दिख रही है, इस company का free cash flow काफी मजबूत है, पर price to book और PE के हिसाब से, ये company अभी थोड़ी महंगी लगती है, हमें देखना कि quarter 2 में Railtail कैसा results post करता है, अब अगली company है ADC India Communications, जो data center solutions प्रदान करती है, और उससे जुड़े हुए components की supply करती है, जो भी data centers में use होते हैं, जैसे cooling और power से जुड़े हुए products, broadcasting और any wireless products, साथ ही साथ वह इनसे जुड़े हुई consulting और management services भी देती है, अगर आप इसका market cap देखे तो वह है महज 351 करोड का, मतलब ये company micro cap company है, जिसका current market price है 763, पिछले एक साल में इसने भी investors के पैसो को लगभग तिगुना किया है, और इसका valuation भी काफी high जा चुका है, ये है तो एक micro cap company, पर देखिए ये dividend भी देती है, जो company के लिए एक positive संखेत होता है, ROCE, ROE और promoter holding ब अब आप समझ गए होंगे कि क्यों ADC India एक साल में ही इतना भाग गया, क्योंकि इसके fundamentals शांदार है, ये company पुरानी है और अभी इसका 10 साल का returns देखें, तो वह है 21.9%, 7 साल का 14 परतिशत, 5 साल का 32 परतिशत, और 3 साल का 61% return है, हलाकि इस company की profit growth और free cash flow अभी negative में है, इस बात का देहन रखें, अगला stock है Orion Pro Solutions, जो data center solutions, smart city solutions, big data analytics, cloud services और consulting के एक शेतर में काम करता है, ये भी एक small cap company है, जिसका current market price है 1409 रूपए, इसने पिछले एक साल में निवेशकों का पैसा लगबग 5 गुना किया है, इस company का PE अभी 32 का है, और ये dividend भी देती है, Orion Pro Solutions का ROCE, ROE बढ़ पर करजे काफी कम है, और इसका profit growth और 3 साल का free cash flow बढ़िया है, अगर आप इसका पिछला returns देखेंगे, तब वह है 10 साल में 40%, 7 साल में 44%, 5 साल में 54%, 3 साल में 144% और 1 साल में आप देखी रहे हैं, मतलब ये company long term में हुआधार returns दे रही है, हमारी अगली company है Marine Electricals, जो एक micro cap company ह केवल 858 करोर की, इसके नाम में ही marine लगा है, मतलब ये underwater और marine solutions प्रवाइड करती है, जैसे underwater data centers, electrical automation और green energy solutions, इसका current market price चल रहा है 68 रुपय का, और इसने भी पिछले एक सालों में निवेशकों का पैसा धाई गुना किया है, stock का ROCE, ROE बढ़िया है, और साथ ही साथ इसका promoter holding building भी 74.5% है, जो की शांदार है, इस microcap company के ऊपर करजे बहुत कम है, और इसकी profit growth भी बढ़िया है, marine electricals ने 5 साल में 38 प्रतिशयत और 3 साल में 25 प्रतिशयत के returns दिये है, अगर current free cash flow की बात करें, तो वह तो negative है, पर पिछले 3 साल का cash flow positive में है, देखना होगा कि marine electricals quarter 2 में कैसा results post करती है, अब अगली company का नाम है अनन्त राज, जो purely real estate, infra और warehousing से जुड़ी भी company है, और अभी इसने data centers के construction का काम भी लिया है, और इसके पास में काफी data centers के projects भी है, ये भी एक small cap company है, जिसका market cap 76 100 करोड है, और इसका current market price चल रहा है 235 रुपे, पिछले एक साल में इसने निवेशकों के पैसे को लगभग धाई गुना कर दिया है, ये company चुकी real estate से है, इसलिए इसके ROCE और ROE थोड़े से कम हैं, बाकी stocks की अपेक्षा, पर हां इसका promoter holding बढ़िया है, करीब 63%, company का debt to equity है 0.39, मतलब करजे अधिक नहीं है, और इसका profit growth और 3 साल का cash flow बहुत अनन्त राज ने पिछले 10 सालों में 24 प्रतिशत, 7 सालों में 34 प्रतिशत, 5 सालों में 61 प्रतिशत, और पेशले 3 सालों में 133 प्रतिशत के returns दिये हैं, जो की बहत शांदार है, अब बात करते हैं आखरी company की, जिसका नाम है ITI Limited, जो एक सरकारी company है, और वो data center, hosting, cloud and communications, support system के ए इतर में काम करती है, और basically यह government और PSU कमपनियों के projects लेती है, market cap की बात करें, तो इसका market cap ठीक ठाक है, लगबग 26,000 करोड़ों के आसपास, यानि यह एक mid cap जैसी company है, अगर पिछले 1 साल के returns की बात करें, तो इसने निवेशकों के पैसे को लगबग तिगुना कर दिया है, हाला कि यह company एक सरकारी company है, पर इसका fundamentals उतना मजबूत नहीं है, लेकिन जिस तरह से इस stock ने रफ्तार पकड़ी है, उससे लगता है कि आगे जाकर के यह results काफी अच्छे post करने वाला है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसका ROCE और ROE अभी फिलहाल negative में है, promoter holding 90% है, मतल कि यह one से कम है, तो यह करजा manageable है, वही पर अगर आप देखेंगे, तो profit growth negative में दिखा रहा है, free cash flow 3 साल का negative में है, returns की बात करेंगे, तो 10 साल का return है 33%, 7 साल का return है 38.5%, 5 साल का 26.7%, 3 साल का है लगभग 30% और 1 साल का return तो आप चानते ही है, वहीं अगर current free cash flow की बात करेंगे, त हमें इसके आगे के results देखना बहुत ही आवश्यक होगा, तो यह कुछ ऐसी small cap और micro cap company हैं, जो futuristic sector, यानि data center से जुडिवी हैं, और भविश्य में multi bagger बन सकती हैं, हाला कि इसमें से काफी सारी companyों में rally already आ चुकी है, पर कुछ में अभी भी काफी potential बाकी है, अगर आपको इन के मदद से आप किसी भी company का financial health पहचान सकते हैं,